नमस्कार, भगवत गीता महत्वपूर्ण ग्यारह सोच के लिए आपको स्वागत है। सकारात्मक सोच भगवत गीता उद्धरण से चुनिंदा कथनों का आनंद ले जो सकारात्मक विचारों और व्यवहारों को प्रेरित करते हैं। भगवत गीता के कालातीत पाठों में गहराई से उतरते हुए यह ब्लॉग जीवन के रहस्यों और आशावाद को बनाए रखने पर अंतर्दृष्टि को उजागर करता है। इस प्रकार गीता मानव भाग्य को पूरी तरह से मानव हाथों में रखती है। इसकी दुनिया नियतिवादी नहीं है, लेकिन न ही यह उस अंध अवसर की अभिव्यक्ति है जिसे हम अपने आप को और अपनी दुनिया को उस आधार पर आकार देते हैं जिस पर हम विश्वास करते हैं, सोचते हैं और कार्य करते हैं, चाहे वह अच्छे के लिए हो या बुरे के लिए। यही तो गीता का कहना है कि इंसान का भाग्य उसके अपने हाथ में है। दुनिया कोई निश्चित नहीं है और ना ही ये अंधा संसार है। हम अपने धर्म का उत्थान करके और सही सोच और व्यवहार करके अपने आप और दुनिया को बनाते हैं, चाहे अच्छे काम हो या बुरे काम। भगवत गीता के महत्वपूर्ण कथा सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन करें। कमेंट बॉक्स में मतामत जरूर लिखें। आइए जानते हैं ग्यारह महत्वपूर्ण सोच। सोच नंबर ग्यारह, मृत्यु की इच्छा मत करो क्योंकि तुम अवश्य मरोगे, बल्कि सर्वोत्तम तरीके से उसकी सेवा करने के लिए भगवान से भलाई के लिए प्रार्थना करें। मृत्यु की इच्छा करना मानव जीवन के मूल्यों के खिलाफ है, क्योंकि जीवन अनमूल्य है और उसमें अद्वितीय अनुभव होता है। व्यक्ति को आत्मनिर्भरता और समर्पण के साथ जीवन का सामर्थ्य होता है, जो समाज को भी समृद्धि और समरसता की दिशा में प्रवृत्ति करता है। मृत्यु का सामना सभी को करना होता है, लेकिन इसे भयभीत होकर नहीं बल्कि सामाजिक और धार्मिक दृष्टिकोण से स्वीकार करना चाहिए। इसके बजाय जीवन को सकारात्मक और सार्थक बनाने के लिए समर्थन करना चाहिए, जिससे स्वयं और अन्यों को सहायता मिले। धार्मिकता में रुचि रखना मानवता के उद्दीपन के लिए महत्वपूर्ण है। भगवान से भलाई के लिए प्रार्थना करना एक आध्यात्मिक संबंध को मजबूत करता है और व्यक्ति को सच्चे मार्ग पर चलने का संदेश देता है। इस रूप में जीवन को मृत्यु के सामने समर्पित करने की बजाय उसे सार्थक बनाने का प्रयास करना चाहिए ताकि हम अपने आत्मा को समृद्धि और प्रगति की दिशा में बढ़ा सकें। सोच नंबर दस, बस वर्तमान क्षण का ध्यान लगातार बनाए रखें। आपको कष्ट देने वाले सभी द्वंद्व स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं। वर्तमान क्षण का ध्यान रखना एक महत्वपूर्ण आध्यात्मिक सिद्धांत है, क्योंकि यह हमें यहाँ और अब का मौद्रिक अनुभव करने का साधन है। भविष्य और अतीत की चिंता से मुक्ति प्राप्त होती है जब हम वर्तमान को सजीवता से जीते हैं। कष्ट और द्वंद्व हमें सतत तंग करते हैं, लेकिन जब हम उन्हें स्वीकार कर लेते हैं और विपरीत प्रतिक्रिया देने की जगह स्थितिकोण बनाते हैं, तो वे स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं। विचारशीलता और स्वाध्याय द्वारा हम अपने मानसिक स्थिति को नियंत्रित करके वर्तमान का समर्पित रह सकते हैं। इससे हम अपने जीवन को एक सकारात्मक दृष्टिकोण से देखते हैं और उच्च स्तर पर आत्मप्रगति का मार्ग चुनते हैं। वर्तमान क्षण में आत्मा को खोजना और उससे जुड़ा रहना हमें शांति और सुख का अनुभव करने में सहायक होता है, जो कि अंततः सच्चे खुशियों की स्रोत है। नौ। द्वंद्वों के आगे झुकना आपका पवित्र कर्तव्य है। क्या यह उनसे अप्रभावित रहता है या आपका दिमाग लगातार उथल-पुथल में रहेगा? क्योंकि यह हमें सहिष्णुता, समर्पण और सहजता की भावना से युक्त करता है। यह हमारे अंतरात्मा को सकारात्मक रूप से स्थिति करने में सहायक होता है और अनुभवों को सही दृष्टिकोण से देखने का क्षमता प्रदान करता है। इसके बजाय द्वंद्वों के सामने झुकना हमें बुद्धिमत्ता और आत्मनियंत्रण में मदद करता है, जिससे हम अपने उद्देश्यों की प्राप्ति में सक्षम होते हैं। यह एक आध्यात्मिक प्रक्रिया है जो हमें आध्यात्मिक और मानवीय सुनिश्चितता की दिशा में बढ़ने में सहायक हो सकती है। हालांकि यह यहाँ तक नहीं कहा जा सकता कि द्वंद्वों का सामना करना हमें कभी भी अप्रभावित नहीं करता है। हमारा दिमाग कभी-कभी उथल-पुथल में रह सकता है, लेकिन यह एक नैतिक मुद्दा होकर हमें और बलवान बना सकता है। इससे हमें अपनी सीमाओं को समझने और स्वीकार करने की क्षमता मिलती है, जो कि आत्मसमर्पण और उन्नति की दिशा में हमें बढ़ावा देता है। आठ। परिणामों पर अपनी आंतरिक निर्भरता को त्यागे और ध्यान में स्थिर रहो। तब कार्य और परिणाम आपको परेशान नहीं कर सकते। अपनी आंतरिक निर्भरता को त्यागना एक आध्यात्मिक साधना है, क्योंकि यह हमें आत्मसमर्पण और स्थितिकोण में स्थिरता की दिशा में ले जाता है।
ध्यान में स्थिर रहना हमें यह शिक्षा देता है कि हमें कार्यों के परिणाम पर पूर्ण नियंत्रण नहीं हो सकता है। जब हम आत्मा में समाहित होते हैं और केवल कर्म में लिपटे नहीं रहते, तो हमें परिणामों के प्रति आसक्ति कम होती है। इससे हम अधिक संतुलित और शांत मन के साथ कार्य कर सकते हैं। ध्यान और साधना के माध्यम से हम अपने आत्मा को पहचानते हैं, जो कि अविनाशी और अबाधित है। इससे हम कार्यों को उच्च स्तर पर करने का साहस जुटाते हैं, अनवांछित परिणामों के लिए चिंता करते हुए नहीं। इस तरीके से हम कार्य और परिणामों के अनिष्ट प्रभावों से मुक्त होकर जीवन को सकारात्मक और आत्मरूप से समझते हैं, जो आत्मसमर्पण और सत्य की दिशा में हमें मजबूत बनाता है। सोच नंबर सात, आग जलाओ लकड़ी को राख में बदल देती है। आत्मज्ञान आपके मन के सभी द्वंद्वों की क्रियाओं को राख कर देता है और आपको आंतरिक शांति प्रदान करता है। आग जलाओ लकड़ी को राख में बदलने की तरह आत्मज्ञान हमारे मन के सभी द्वंद्वों को नष्ट करने में समर्थ है। यह हमें आत्मा की अद्वितीयता में पहचान लाने में मदद करता है, जिससे हम अपनी सच्ची स्वभाव को जान सकते हैं। आत्मज्ञान का प्राप्त होना हमें दुख और सुख, लाभ और हानि के विचार को समाप्त करने का क्षमता प्रदान करता है। यह सामंजस्य, समर्पण और सहिष्णुता के साथ जीने की कला सिखाता है। आत्मज्ञान हमें दुनियावी बाधाओं और चुनौतियों के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण देने के लिए सक्षम बनाता है, जिससे हम आंतरिक शांति का अनुभव कर सकते हैं, भले ही बाह्य परिस्थितियों में कुछ भी हो। यह हमें स्वीकृति और स्वतंत्रता का एहसास कराता है, जिससे हम क्रियाओं में निष्ठा बनाए रख सकते हैं, बिना किसी परिणाम के प्रति आसक्ति के। आत्मज्ञान से प्राप्त शांति एक स्थिर और सुखद जीवन की दिशा में हमें मार्गदर्शन करती है। छह, कारण और परिणाम भावनात्मक विपरीतताओं सहित ऐसी चीजें हैं जो आती और जाती हैं। यह ज्ञान आपको उन सभी को सहने में मदद करता है। कारण और परिणाम सहित भावनात्मक विपरीतताएं जीवन के नियमित हिस्से हैं, जो स्वाभाविक रूप से आती और जाती रहती है।
इनका ज्ञान हमें जीवन के नाटक में सामंजस्य बनाए रखने में मदद करता है। कारण परिणाम का समझना हमें अपने असलीता को स्वीकार करने में मदद करता है और इससे हम स्थितिकोण बनाए रख सकते हैं बिना भावनात्मक प्रतिक्रिया के। यह ज्ञान हमें उच्च स्तर पर समर्पण, सहनशीलता और समता की भावना को बढ़ावा देता है, जिससे हम जीवन की अनियमितताओं को सहने के लिए तैयार रह सकते हैं। इस ज्ञान से हम अपने आत्मा के अद्वितीयता में एकता प्राप्त करते हैं और इससे हमारी मानसिक स्थिति में समता बनी रहती है, चाहे हमारे चारों ओर चीजें कुछ भी हों। पाँच। कर्म मुझसे चिपकते नहीं क्योंकि मैं उनके परिणामों से बंधा नहीं हूँ। जो लोग इसे समझते हैं और इसका अभ्यास करते हैं, वे स्वतंत्रता में रहते हैं। यह विचारशील दृष्टिकोण आपका मनोभाव कार्यों के परिणामों से अत्यंत मुक्त है। आपका तर्क कर्मों के बंधन से बचने के लिए आत्मनियंत्रण को महत्वपूर्ण मानता है। यह अनुभव बताता है कि सतत साधना और अभ्यास से आत्मनियंत्रण प्राप्त होता है। जिन लोगों ने इस सिद्धांत को समझ लिया है, वे आत्मनिर्भरता की स्थिति में रहते हैं। वे कर्मों के प्रति अपरिणत रहकर स्वतंत्रता की ऊंचाइयों को छूते हैं। यह दृष्टिकोण व्यक्तिगत और मानवाधिकारिक स्वतंत्रता के महत्वपूर्ण सिद्धांतों को स्पष्ट करता है, जिससे व्यक्ति अपने कर्मों में समर्पित रहता है, लेकिन उससे बचकर रहता है। सोच नंबर चार। पाखंड, अहंकार, अभिमान, क्रोध, कठोरता और अज्ञानता, ये उन लोगों के लक्षण हैं जो आसुरी गुणों के साथ पैदा होते हैं। आसुरी गुणों का समर्थन करने वाले लोगों के लक्षणों में पहला है पाखंड, जिसे वे अपनी बातों और क्रियाओं के माध्यम से दिखाते हैं। उनमें अहंकार और अभिमान का अधिक विकास होता है, जिससे वे अन्यों को नीचा देखने लगते हैं। क्रोध और कठोरता उनके व्यवहार में सामान्य होते हैं, जिनसे वे आसानी से अन्य लोगों को हानि पहुंचा सकते हैं। अज्ञानता का अंधाधुंध अनुसरण करने से वे अच्छे और सही के विरुद्ध विचार कर सकते हैं। इन लक्षणों का समृद्धि करना एक व्यक्ति को अन्यों से दूर रख सकता है, उनके आसपास के माहौल को नकारात्मक बना सकता है और उसका व्यक्तिगत और सामाजिक विकास में रुकावट डाल सकता है।
इससे उनका संबंध दूसरों के साथ कमजोर हो सकता है और उनका आत्मसमर्पण और सहानुभूति की भावना कम हो सकती है। तीन, मेरा भक्त सभी प्रकार की गतिविधियों में संलग्न होते हुए भी मेरी शरण में मेरी कृपा से शाश्वत और अविनाशी धाम तक पहुंच जाता है। श्री कृष्ण भक्ति में समर्पित रहने वाले व्यक्ति अपने जीवन की सभी गतिविधियों को भगवान श्री कृष्ण से समर्पित करते हैं, जिससे उनका हर क्षण धार्मिक और आध्यात्मिक उन्नति की दिशा में होता है। इस भक्ति के माध्यम से व्यक्ति श्री कृष्ण के शरण में आता है और उसकी कृपा से उसका जीवन संगीतमय और आनंदपूर्ण हो जाता है। उन्हें आत्मिक सुख का अनुभव होता है, जो शाश्वत और अविनाशी धाम की ओर एक पथ प्रशस्त करता है। भक्ति ने इन व्यक्तियों को सांसारिक बंधनों से मुक्ति प्रदान करने का मार्ग दिखाया है और उन्हें आत्मा की ऊंचाइयों की दिशा में बढ़ने में सहायक होती है। श्री कृष्ण के प्रति निःस्वार्थी प्रेम और आत्मनिवृत्ति से भरी भक्ति उन्हें शाश्वत धरोहर की प्राप्ति में सहायक होती है। सोच नंबर दो, तुम्हारा मन अभी भी मुझ में है, तुम अभी भी मुझ में हो और निस्संदेह तुम मेरे साथ एकजुट हो जाओगे। प्रेम के स्वामी तुम्हारे हृदय में निवास करते हैं। यह वक्तव्य आध्यात्मिक संबंध को व्यक्त करता है, जिसमें प्रेम के स्वामी से हृदय में निवास करने का अभिवादन है। इससे स्पष्ट होता है कि मानव असली स्वरूप में आत्मा के साथ अटूट जुड़ा हुआ है। यह बयान मानव चेतना को एक उच्च स्तर पर ले जाता है, जहां उसे आत्मा की अनुपस्थिति महसूस होती है और उसे अभिभावकता का एहसास होता है। व्यक्ति यहाँ यह समझता है कि प्रेम के स्वामी सदैव उसके साथ है, उसके मन में है और निस्संदेह उसके साथ एकजुट होंगे। इससे उसका जीवन प्रेम और आनंद से भरा होता है, जो उसे सभी परिस्थितियों में स्थिरता और सुख का एहसास कराता है। सोच नंबर एक, जिन्होंने स्वयं पर विजय प्राप्त कर ली है उनके लिए इच्छा मित्र है, लेकिन यह उन लोगों का शत्रु है जिन्होंने अपने भीतर आत्मा को नहीं पाया है। इस वक्तव्य स्पष्ट है कि जो व्यक्ति अपने आत्मा को समझता है और उसने अपने जीवन में स्वयं पर विजय प्राप्त की है, उसके लिए इच्छा उसका मित्र है।
इससे उसका जीवन संबलित और संतुलित होता है। इसके विपरीत वे लोग जो अपने भीतर आत्मा को नहीं पहचान पाए हैं, उनके लिए यह विचार करता है कि उनका अंतरंग अज्ञान उनको उनके स्वयं के शत्रु बना रहा है। आत्मा का अनुभव करने वाले व्यक्ति अपने मन की शांति, समृद्धि और स्वास्थ्य के साथ अच्छे संबंध बना सकता है, जबकि आत्मा की अनभिज्ञानता में रहने वाले व्यक्ति को अंतर्निर्वाण नहीं प्राप्त होता और वह अंतर्निराश होता है। सारांश में यह कहा जा सकता है कि जो व्यक्ति स्वयं पर विजय प्राप्त कर लेता है, उसके लिए इच्छा उसका मित्र बनता है, क्योंकि वह अपनी क्षमताओं और संजीवनी ऊर्जा के साथ जीवन का सामंजस्य बना सकता है। इससे उसका मानवीय और आध्यात्मिक विकास होता है। विपरीत, जो व्यक्ति अपने भीतर आत्मा को पहचान नहीं पा रहा है, उसका आत्मांधकार उसको उसके स्वयं का शत्रु बना रहा है। उसे अपनी असफलता और निराशा का सामना करना पड़ता है। इससे हम समझ सकते हैं कि सकारात्मक मानव संबंध और आत्मा का संवाद व्यक्ति को सफलता, खुशी और आत्मपूर्णता की दिशा में मदद करता है, जबकि नकारात्मक मानव संबंध आत्मा के अनजान रहने से उसे असफलता और अवसाद में डाल सकता है। BhagavadGita महत्वपूर्ण सोच के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन ऑन करें। कमेंट बॉक्स में मतामत जरूर लिखें। लाइक शेयर करना मत भूलिए। जय श्री कृष्णा।